दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरी योट्यूब चैनल एक्ट्रोजगार में और इस वीडियो में हम बात करेंगे जो सीजी महिला सूपरवाइजर के खूली भरती का जो यहां पर पेपर हो चुका है तो उसके परकार के questions का यहां पर answer आपका हो सकता है इसमें कुछ खामिया हो सकती है यह मेरे अनुसार जो answer त्यार किये गए है तो चलिए यहां पर देख लेते हैं तो पहला question यह है दोस्तों कि the new tower blocks are than the old buildings तो यहां पर comparative degree का question है कि जो नए building के जो blocks होंगे वह strong होंगे stronger होंगे as compare आपके पूराने building old building तो यहां पर आपका question का answer be stronger is the correct हो जाएगा now यहां पर आपके question number now यहां पर question number second के बात करें तो यहां पर एक वर्ड दिया हुआ है invigorate और इस वर्ड का जो है एंटॉन यम्स जाने के विरोधी सब्द पूछा गया है तो अगर हम इसका मतलब सबसे पहले हम जान लेते हैं invigorate का मतलब होता है दोस्तों मजबूत करना और energize का भी मतलब एक तरीके से मजबूत करना revive का भी तरीके से यहां पर positive sign आ रहा है बट यहां पर इसका antonium हम अगर देखें तो डल होगा जिसका मतलब है weak करना या कमजोर करना या कमजोर होना तो यहां पर डल आ जायाएगा आपका इसका right answer भी हो जायाएगा यहां पर एक question दिया गया है आपका जो करेक्ट वब यहां पर हमको चूज करना है तो यहां पर देख सकते हैं दोस्तों यह जो question है आपका इसमें लिखा है the boys are eager dash to the higher class तो इसका यहां पर हो जाएगा जो सही correct वब है to be promoted हो जाएगा इसका जो right answer भी हो जाएगा नाउ यहां पर जो question दिया हुआ है इसमें correct spelling आपको टिक करना है तो यह भी गलत है भी गलत है c भी गलत है और नौन अब्दिस भी गलत है तो यहां पर जो लिखा है word unscript pulse का मतलब होता है आपका एक तरीके से cheeky या निरलज होता है तो question 79 या फिर कह सकते हैं जो भी आपके set में हो उस question का right answer हो जाएगा a then उसके बाद यहां पर next question है आपका he jumped off the bus while it dash तो इसका correct answer was moving हो जाएगा वह बस से जो कुदेंगे तो कब कुदेंगे was moving जब turn हो रही होगी move हो रहा होगा bus then यहां पर आपके 81 नंबर का जो question है यहां पर मेरे पास तो इसमें पेसी वाइस जो correct है उसको आपको choose करना है तो इसमें जो correct form दीख रहा है a answer जो है यहां पर सही हो जाएगा the house has to be sold by him okay then उसके बाद यहां पर हम question number 82 देखते हैं तो यहां पर question है आपका these people dash house we destroyed in the earthquake need to be help तो इसमें आएगा जो correct question का answer वो यह हो जाएगा आपका इसमें को चाहिए जिनके जिनका अर्थ को एक में नुकसान हुआ है तो यहां पर फूम आपका correct answer हो जाएगा then 83 का जो answer होगा आपका इसमें question पूछा है one who is against the religion ऐसे जो मैंनिया ऐसे जो आप व्यक्ति परसंट जो रिलीजन के against तो उनको ही रेटिक कहा जाता है अर्टिक कहा जाता है OK then उसके बाद यहां पर पूछ एक word दिया है स्क्वाइलिड स्क्वाइलिड तो इसका मतलब होता है मलीन या गंदा हैपी और एगर और इसके बाद क्लीन यह सब वर्ट जो हैं आपके पॉजिटिव साइंस सो कर रहे हैं बट यहां पर देखेंगे जो सिनोनियम्स है आपका इसका इसका है फिल्थी यानिकी गंदा दैन उसके बाद यहां पर नेक्स्ट कोस्ट्रन है आपका देः वर-डेस 20 पीपल देः तो यह इसका आंसर आजाएगा हाडली आयेगा हम कहते हैं न बोलचाल की भाल्वा समें के हाडली वहां पर इतने पिपल से या व्यकती थे तो उसी प्रकार से यहां पर कोस्ट्रन का जी पुटिसमा है